के मंत्री अशोग गेलोत हवाई सरविक्षन करते हुए धोलपूर पहुंचे हैं पिलिस लाइन हैलिपेड पर सीम गेलोत का हेलिकोप्टर पहुंचा इससे पहले सीम ने बाड़ प्रवाय शेतरों का दोरा किया इसके बाद सीम गेलोत धोल पहुंचे पुलिस लाइन में वि अब भी हम लोग ने बात किये जिला प्रेस्टेशन के अधिकारियों से हैं और जो हमारे जैपपूर से भी आए एक प्रभारी जो है सचीफूर सबसे बात्चीत करी और जो कि नारे के गाव है वो जो फूब में आये हैं उनको तकलिब है तो क्योंकि पहले उनको वाणित कर है इसलिए लोग शिप्ट भी होगे तो फॉस्टिनेटी उनको जन्हान में यह एक बात है खाली फिवस्ता की बात है जो आपने अभी बताया मेरे को अच्छा फीद्बेक है और अभी कहके जाएंगे इस प्रकारते और दुरस्त हो जिस्टे की कम से कम तकलिब में लोग है उनको ऐसे वक्त में बोजल की शुर्दा डंक से मेर सके हैं तो अभी तो यही बात है घर पार छोड़ के आगे उलो चारा समान घरों में बंद है उन तकलीब में हैं केम्पों में रह रहे हैं तो सरकागी जिमोंज रहे हैं कि कैसे उनके लिए सब बिश्ता करें उन है यह पानी जो चल रहा है वहाँ पर बोटा परेश के बाद में तो मैं समझता हूं कि यह कोई बाढ़ बिहार की तरह यह आसाम की तरह नहीं है कि पुरा एरिया पुरे गहां दूब गयों और नावे चल रही हो और तुबहों वेस्ता करने पड़े जिस्तिति नहीं है आर पर बोट तो महवेसी मरे होंगे उनकी बस्ता भी करेंगे कैसे उन्हां नहीं है तो फॉचिनेटली हैं पर कोई अभी ऐसी ख़ब नहीं आई कोई राथतान में तो लोग चोपल लोग मारे गए प्रदिश के आदे बिजली चे दिवार गिरने से कोई बैदे लोग आग यह जचिने उनकिडेंगे लोगिंधता नहीं लोगलिगाए उनकी लोग् Alan